चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो पे जानेंगे शेषफल कैसे निकालते हैं। इस टाइप के सवाल आपको परीक्षा में जरूर देखने को मिलते होंगे। नौ की पावर उन्नीस प्लस छः को अगर आठ से विभाजित करते हैं तो शेषफल कितना होगा? देखिए कैसे लगाते हैं। दोस्तों आपको पता होगा भाज्य और भाजक में अगर एक डिजिट का अगर मान लीजिए अंतर है, जैसे मान लीजिए आठ का भाग अगर नौ में दे रहे हैं तो उनमें से अंतर अगर एक डिजिट का है तो हमेशा शेषफल क्या आता है, एक आता है। इसी कॉन्सेप्ट से लगाते हैं। यहाँ पर देखिए आठ का भाग यहाँ पर देखिए इस तरीके से लिखा हुआ है, नौ की पावर उन्नीस और प्लस कितना है, छः लिखा हुआ है। आठ से हमें भाग देना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए दो नंबर है, एक ये है हमारा और एक ये है। तो सबसे पहले आठ का भाग हम नौ में देंगे तो आठ एकम आठ, भागफल से कोई मतलब नहीं है, हमें शेषफल से लेना देना है। आठ का भाग नौ में देंगे, शेषफल एक आएगा। अब एक की पावर दोस्तों उन्नीस हो जाएगा, यानी एक की पावर कितना भी रहे उसका शेषफल हमेशा एक रहता है, यानी इधर हमारा शेषफल एक आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं, आठ का भाग छः में देंगे तो दोस्तों आठ का भाग जब छः में देंगे तो कितना आएगा, छः ही शेषफल इसका हो जाएगा, क्योंकि संख्या क्या है, मतलब छोटी है तो वही उसका शेषफल हो जाता है, यानी इसका शेषफल कितना आएगा, छः आएगा। और इस तरीके से आप बता सकते हैं एक और छः को जोड़ेंगे तो सात आया, यानी वो आठ जिससे भाग दे रहे हैं संख्या छोटी है तो इसका मतलब यही संख्या ही उसकी क्या होगी, शेषफल हो जाएगी। यानी इस प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, चौथा होगा। चलिए दोस्तों इस टाइप के और भी सवाल कराते हैं ताकि और आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। यहाँ पर देखिए उसी टाइप का एक सवाल हमारा ये भी है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है सात की पावर उन्नीस और प्लस दो को अगर छः से भाग दिया जाता है तो प्राप्त शेषफल कितना होगा। देखिए वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी लगाना है, बिल्कुल सेम है, कुछ भी अंतर नहीं है। यहाँ पर देखिए छः से अगर भाग देंगे तो सबसे पहले इसमें देना है और इसमें भी देना है। तो देखिए छः का भाग सात में देंगे, जब भी इनमें अंतर, देखिए छः सात में अंतर एक है ना, तो हमेशा शेषफल एक आएगा। तो यहाँ पर देखिए छः का भाग सात में देंगे एक आएगा, एक की पावर कितना भी रहेगा ना तो आंसर हमेशा एक ही रहता है। यहाँ पर एक आएगा अब प्लस, अभी यहाँ पर छः का भाग दो में देंगे ना तो फिर शेषफल हमारा दो ही आएगा, यानी टोटल हमारा कितना आ गया तीन। अब छः का भाग फिर से तीन में देंगे ना तो शेषफल हमारा तीन ही रहेगा, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, दूसरा हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, कोई भी फार्मूला नहीं बता रहे हैं, नहीं बहुत सारे यूट्यूबर तो एक फार्मूला बताते हैं कि पावर सम विषम पता नहीं क्या क्या, आपको बिल्कुल रटा नहीं रहे हैं दोस्तों, बहुत ही आराम से बता रहे हैं, समझ रहे होंगे। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है चार हज़ार सात सौ चौंसठ की पावर सत्रह सौ पंचानवे को अगर पाँच से भाग दिया जाता है तब प्राप्त शेषफल कितना होगा। तो देखिए दोस्तों जब भी इस टाइप का सवाल हो तो आपको करना क्या है, जैसे लिखा हुआ है सैंतालीस चौंसठ, इसकी पावर क्या लिखा हुआ है सत्रह सौ पंचानवे, ठीक है ना, और हमें भाग किससे देना है, पाँच से देना है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले देखिए इस संख्या में भाग चला जा रहा है तो आपको फोकस करना है शेषफल पे। तो यहाँ पर देखिए भाग देंगे तो शेषफल कितना आएगा आप उसको ध्यान रखिए। तो पाँच का भाग पहले सैंतालीस में करेंगे, पाँच ना पैंतालीस आएगा, फिर दो हो जाएगा, फिर छब्बीस आ जाएगा, पचौम पच्चीस हो जाएगा, ठीक है ना, एक आएगा चौदह, यानी पाँच दूनी दस, यानी चार, यानी हम कह सकते हैं इसका शेषफल हमारा कितना आया, चार आया है, ठीक है ना। पाँच का भाग दोस्तों इसमें देंगे तो शेषफल आपका चार आएगा। अब इसी के पावर लगा दीजिएगा सत्रह सौ पंचानवे, एक तरीके से कह सकते हैं सवाल को थोड़ा सा हमने छोटा बना लिया है।
अब यहाँ पर देखिए पाँच का भाग इसमें देना थोड़ा अजीब लग रहा था, लेकिन अब आप समझ गए होंगे। पाँच का भाग जब चार में देंगे तो पाँच एक कम पाँच। अब आप कहेंगे सर जी चार से भाग आप ज़्यादा पढ़ रहे हैं, तो शेषफल देखिए ज़्यादा बार पढ़े या कम बार, अगर माइनस में भी आता है ना तो कोई दिक्कत नहीं है। पाँच का भाग अगर क्रॉस कर जाएंगे, पाँच एक कम पाँच और चार में से पाँच घटाया जाएगा तो माइनस का एक आएगा। तो आप कहेंगे सर जी माइनस का एक शेषफल आया, और इसकी पावर ध्यान से देखिए सत्रह सौ पंचानवे लिखा हुआ है। इसका मतलब माइनस एक की पावर अगर कोई भी विषम नंबर होता है ना तो उसका आंसर भी हमेशा माइनस में आता है। अब आप कहेंगे माइनस का एक शेषफल तो ऑप्शन दिया नहीं है, तो बहुत सारे लोग आप प्लस एक कराएं, जबकि वो गलत हो जाएगा। जब भी दोस्तों शेषफल माइनस में आए तो जिस संख्या से भाग दे रहे थे ना उसी में से इसको जोड़ दिया करो। पाँच से भाग दे रहे थे तो पाँच इसी में जोड़ देंगे, यानी प्लस माइनस कितना होता है, माइनस घट जाएगा, यानी पाँच में से घटा देंगे चार। तो इसका पॉजिटिव जो रिमाइंडर होगा, धनात्मक शेषफल कह सकते हैं, चार होगा, यानी ऑप्शन नंबर चौथा। तो देखिए दोस्तों भाग को कभी-कभी हम एक्स्ट्रा एक बार आगे भी पढ़ जाते हैं। हालांकि हम लोग जब पढ़ते थे स्कूल वगैरह में तो ये बताया जाता था कि भागफल मतलब जब भाग देते हैं तो संख्या से ज़्यादा क्रॉस नहीं करना चाहिए, बट अगर इसमें क्रॉस कर दोगे ना तो कोई इशू नहीं है, सिर्फ सवाल को शॉर्टकट सॉल्व करने के लिए ऐसा किया जाता है। अगर माइनस में भी शेषफल आएगा, जिस संख्या से भाग देंगे उसको जोड़ दीजिएगा, आपका शेषफल प्लस में आ जाएगा, कोई इशू नहीं है। चलिए उम्मीद है समझ गए होंगे। आगे देखते हैं, यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छा सवाल है। चार की पावर लिखा हुआ है छियानवे और इसे छः से विभाजित करते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा, ये सवाल तो देखिए एक, एक कॉन्सेप्ट बेस पर है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको एग्जांपल बता रहे हैं, अगर चार का भाग छः में देंगे तो आप कहेंगे रिमाइंडर कितना आएगा, आप रिमाइंडर बताएंगे कितना आएगा, इसका रिमाइंडर चार आएगा। कितना आएगा, चार आएगा, ठीक है ना। अगर दोस्तों इसी का स्क्वायर कर देते हैं, चार के स्क्वायर सोलह होता है, छः से भाग देंगे तो भी आप बताएंगे रिमाइंडर हमारा कितना आएगा, छः दूनी बारह यानी चार आएगा। अगर दोस्तों चार का क्यूब कर देंगे ना, चार की पावर बढ़ाते चले जाएंगे तो चार का क्यूब क्या होता है, चार चौको सोलह चौको चौंसठ, छः से अगर भाग देंगे ना तो भी आप बोलेंगे इसका रिमाइंडर कितना आ रहा है, चार। तो इसमें दोस्तों एक कॉन्सेप्ट होता है कि अगर चार की पावर कितनी भी बड़ी लिखी हो, ठीक है ना, अगर छः से भाग दिया जा रहा है तो उसका शेषफल हमेशा हमेशा चार ही आता है। तो आपको इसको सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं थी, सीधे आप अगर पता है रूल तो आप सीधे बोल देंगे आंसर नंबर इसका पहला ही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है सात की पावर इकतीस को पाँच से अगर विभाजित किया जाता है तो शेषफल कितना होगा। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे पाँच सात में अंतर कितने का है, तो आप देखेंगे अंतर हमारा कितने का है, यहाँ पर दो का हो रहा है। चलो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा इसको नंबर में अगर हम बना लें कि जिसमें अंतर एक का बन जाए तो वो हमारे लिए कैलकुलेशन और रिमाइंडर निकालना और आसान हो जाता है। तो दोस्तों इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, देखिए कई तरीके हैं लिखने के, आपको जो भी तरीका लगे उससे भी लिखा जा सकता है। सात की पावर इकतीस है ना, इसको आप चाहो तो उनचास भी कर सकते हो। सात की पावर दो ऐसे लिख लो, कोई दिक्कत थोड़ो है। जब दो लिखोगे तो दो का इसमें भाग दोगे तो कितनी बार जाएगा, दो एक कम दो और दो पंचे दस, यानी पंद्रह। अभी एक हमारा सात क्या है, बचा हुआ है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों सात की पावर इकतीस को हमने इस तरीके से तोड़ा है। यहाँ पर हमें पता है कि पाँच का भाग अगर हम उनचास में देंगे तो पाँच दाम में पचास यानी एक हमारा बन जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से कर सकते थे। तो हमारे दिमाग में आया कि इसको उनचास बना लें और पाँच का भाग जब उनचास में पढ़ेंगे तो पाँच ना पैंतालीस, पाँच दहा में पचास, यानी दस बार पढ़ेंगे तो भले ही वो ज़्यादा क्रॉस कर रहा है लेकिन रिमाइंडर उनके बीच में हमेशा एक का ही बनेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमने कन्वर्ट कर लिया। लेकिन यहाँ पर जब हमने इसमें दो से भाग दिया तो ये पंद्रह ही बार काट पाएगा, लेकिन एक हमारा सात बचेगा, उसको अलग से लिख लेंगे। अब इसको अगर आप सॉल्व करेंगे पंद्रह दूनी तीस और सात की पावर एक, बेस सेम होगा, पावर जोड़ेगा ना तो यही आ जाएगा। अब इसको पाँच से भाग देना है, ठीक है ना। अब दोस्तों इसको यह ध्यान दीजिए उनचास लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, उनचास। पाँच का पहाड़ा अगर उनचास बार पढ़ोगे तो पाँच दहा में पचास दस बार जाएगा, एक बार एक्स्ट्रा पढ़ लिया तो उनचास में से पचास घटाया जाएगा तो माइनस का एक आएगा। अब आप कहेंगे माइनस एक की पावर अगर कोई विषम नंबर होता है ना तो उसका भी शेषफल माइनस का एक आएगा। अब पाँच का भाग इसमें भी देना है, सात में देना है, सात भी तो लिखा हुआ है, तो पाँच का भाग सात में देंगे ना तो शेषफल हमारा कितना आएगा, दो आएगा। यानी इसी में दो से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई है, कभी कभी प्लस लगा होता है, प्लस कर देते हैं। तो यहाँ पर आएगा माइनस का दो, कितना आ गया शेषफल, माइनस का दो। लेकिन हमें प्लस का निकालना है तो आपको करना क्या है, जो माइनस दो आया है ना जिससे भाग देते हैं उसी को जोड़ देते हैं। तो प्लस माइनस जोड़ेंगे ना तो कितना आएगा, तीन। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, पहला हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको लगाया जा सकता है, ठीक है ना, कोई ज़्यादा इशू नहीं है। और इसका एक तरीका और देख लीजिए, दूसरा भी बता दे रहे हैं, चलिए समझ गए होंगे। अब जैसे यहाँ पर देखिए सात की पावर इकतीस लिखा हुआ था, ठीक है ना, सात की पावर इकतीस को पाँच से भाग दे रहे थे, तो देखिए जहाँ तक ये भाग जाया करे और इसको सिंप्लीफाई कर लिया करिए, पाँच का भाग सात में देंगे दो शेषफल आएगा, यानी सवाल हमारा ये बन गया, ठीक है ना। इसको थोड़ा सा इस तरीके से लिखा जा सकता है, जहाँ तक भाग जाए। अब इसके बाद यहाँ पर भाग नहीं जाएगा क्योंकि पाँच का भाग सात में जा रहा था, तो हमने और सिंप्लीफाई कर लिया। अब अगर देखिए यहाँ पर दो है ना, तो अब अगर सोच रहे होंगे दो दूनी चार दूनी आठ, दो को दो चौका सोलह होता है, तो इसको भी दो की पावर चार इस तरीके से बना सकते हैं, ठीक है ना। या तो दो का स्क्वायर बना लीजिए, दो दूनी चार तब भी हमारा आ जाएगा, यानी दो का स्क्वायर कर लीजिए और दो का भाग इसमें देंगे ना तो कितना आएगा, पंद्रह आएगा। फिर से हमारा क्या करेगा, दो बच जाएगा, ठीक है ना। तो दो की पावर एक इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, पंद्रह दूनी तीस और यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है ना। अब पाँच से भाग देना है। अब दो के पावर दो का मतलब आप ये समझिए चार लिखा हुआ है, पाँच का भाग चार में देंगे ना तो कितना शेषफल आएगा, माइनस का एक आएगा, क्योंकि पावर भी हमारा विषम है। अब पाँच का भाग जब दो में देंगे तो फिर दो आएगा, यानी माइनस दो यहाँ से भी आया, और फिर से इसमें पाँच जोड़ देंगे ना तो आपका शेषफल कितना आएगा, तीन। तो दोस्तों इस तरीके से भी कर सकते हैं, आपके पास जो भी आपके दिमाग में मतलब सोच पाएँ आप किसी भी प्रकार से लगा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं।
यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये कॉन्सेप्ट बेस्ड सवाल है, आपको हम बता दे रहे हैं कि यहाँ पर देखिए जब भी क्वेश्चन इस टाइप का लिखा हो ए की power p minus one upon p, ठीक है ना, तो उस केस में रिमाइंडर हमेशा एक होता है। अब p हमारा क्या है, प्राइम नंबर है, यानी अभाज्य संख्या है। क्या है, अभाज्य संख्या है, p अभाज्य संख्या है, ठीक है ना, ये भी याद रखिएगा। और a और p, a और p हमारे कैसे होने चाहिए, सह अभाज्य होने चाहिए, सह अभाज्य होने चाहिए, ठीक है ना। तो इस केस में हमेशा रिमाइंडर एक होता है। यहाँ पर देखिए 101 प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्या, इससे पावर क्या एक कम है, और दो और 101 में कुछ कॉमन भी नहीं है, तो इसका सीधे आंसर हो जाएगा हमारा एक। इस टाइप के बहुत सवाल परीक्षा में पूछ लेता है, तो आप फोकस रखिएगा। अगर अभाज्य संख्या जो लिखी हो नीचे उसकी अगर पावर एक कम है, ठीक है ना, और जिस संख्या में भाग दे रहे हैं, जिससे दे रहे हैं, उन दोनों में भी कोई कॉमन नहीं है, तो आप सीधे आंसर लगाइएगा, रिमाइंडर कितना आएगा, एक आएगा। कॉन्सेप्ट बेस्ड सवाल था। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए अच्छा सवाल है, आठ का भाग देना है, अभी बताया था आठ का भाग नौ में देंगे, एक बार गया यानी एक आएगा प्लस आठ का भाग दो में देंगे तो यहाँ पर आएगा शेषफल दो आएगा, यानी दो और एक जोड़ देंगे ना तीन। इस प्रश्न का आंसर कितना हो गया, तीन हो गया, ऑप्शन नंबर दूसरा हो जाएगा। आगे देखते हैं, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है दस की पावर छः और माइनस तेरह, नौ से भाग देना है। तो देखिए पहले हम क्या करेंगे, दस की पावर छः माइनस तेरह लिखा हुआ है, नौ से भाग देना है, नौ का भाग पहले इस वाले में देंगे तो नौ एक कम नौ आएगा, और यहाँ पर मतलब दस बड़ा है ना तो शेषफल एक ही आएगा, यानी एक की पावर छः यानी एक रहेगा, एक आएगा माइनस। अब देखिए दोस्तों नौ का भाग अभी तेरह में भी देना है, दो नंबर से है, तो नौ का भाग तेरह में देंगे, नौ एक कम नौ यानी चार आएगा, यानी चार लगा लिख देंगे ऐसे। वन माइनस फोर जानते हैं कितना होगा, माइनस थ्री होगा, लेकिन यहाँ पर शेषफल माइनस में आया है, कोई इशू नहीं है, माइनस थ्री शेषफल आया, जिससे भाग दे रहा है उसको जोड़ देंगे तो प्लस में निकाल आता है, तो आंसर इसका आएगा सिक्स, यानी ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा। चलिए समझ रहे होंगे, आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए बहुत ही सिंपल है, बीस का भाग देना है उन्नीस में, यानी बीस बड़ा है उन्नीस छोटा है, यानी माइनस में एक आएगा। माइनस एक की पावर दोस्तों देख रहे हैं ना, यहाँ पर सौ लिखा हुआ है, माइनस एक की पावर अगर कोई भी सम संख्या होती है, याद रखिएगा, तो उसका आंसर हमेशा प्लस वन में हो जाता है। अगर माइनस एक की पावर अगर कोई विषम संख्या होती है ना, तो वो हमेशा माइनस में रहती है, ये याद रखिएगा। तो सीधे इसका आंसर हम बोल देंगे वन आएगा, कोई ज़्यादा इसमें दिक्कत भी नहीं थी, समझ गए होंगे। आगे देखते हैं। चलिए दोस्तों यहाँ पर लास्ट प्रश्न है, इसको देखते हैं। यहाँ पर बोला गया अड़सठ से भाग देना है, तो देखिए सबसे पहले आप करना क्या, इस टाइप के बहुत सारे सवाल करा दिए हैं, उम्मीद है आप समझ गए होंगे अच्छे से। अड़सठ से भाग देना है, कोई दिक्कत नहीं, पहले इसमें देंगे फिर इसमें देंगे, इसमें देंगे तो बोलेंगे अड़सठ बड़ा है यानी शेषफल माइनस में आएगा। माइनस एक की पावर सड़सठ भी देख रहे हैं विषम है, माइनस एक की पावर अगर विषम रहता है तो शेषफल भी माइनस में आएगा यानी माइनस एक आएगा, ठीक है ना। अब इसका भाग इसमें देंगे ना तो अड़सठ का भाग कहेंगे सड़सठ में दे रहे हैं, तो अब इसको देखिए माइनस बार मत करिए, इसको प्लस ही में कर लीजिए। अड़सठ का भाग सड़सठ में देंगे सड़सठ आ जाएगा, ठीक है ना। नहीं वो उस बार करेंगे फिर दोबारा करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, वैसे भी कर सकते हैं। तो सड़सठ में से घटेगा तो कितना आ गया, छाछठ, बस हो गया सीधे। तो इस प्रश्न का आंसर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा? छाछठ हो जाएगा। इसको हमने ये प्लस ये पावर रखा, यहाँ माइनस था, घटा दिया, छाछठ आ गया। ठीक है ना? उम्मीद है दोस्तों समझ गए होंगे। ठीक है ना? हाँ, अगर यहाँ पर देखिए अड़सठ का भाग सड़सठ में अगर माइनस में निकालते तो माइनस एक माइनस एक माइनस दो हो जाता, फिर अड़सठ में से माइनस दो घटाते तो फिर छाछठ आता, तो ऐसे ही हमने सड़सठ में ही कर लिया, तो इस प्रश्न का आंसर आ गया। चलिए दोस्तों, ये हमारे बिल्कुल बेसिक सवाल थे, remainder Theorem के अक्सर परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अगर वाकई में समझ में अगर आ गया हो, कुछ फ़ायदा मिला हो, तो वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिएगा, और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट जरूर दीजिएगा, ताकि इससे वीडियो आपको और मिलते रहें।